हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ, जो कि UP TGT, PGT और भी कला से संबंधित जो भी एग्ज़ाम होते हैं, आप एग्ज़ाम देने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देखकर जाएँ दोस्तों। इसमें से आपको काफ़ी क्वेश्चन एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे। कला से संबंधित एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो वन है हमारा, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण एक राष्ट्रकूट नरेश ने कराया था, उस नरेश का नाम क्या था? देखिए यहाँ पे कई सारे दोस्तों क्वेश्चन हैं। कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? एक राष्ट्रकूट नरेश ने करवाया था, राष्ट्रकूट राजा ने कराया था। अब उस राजा का नाम पूछा जा रहा है। तो कैलाश मंदिर जो कि एलोरा में, एलोरा गुफा संख्या 16 में है। कैलाश मंदिर जो है एलोरा गुफा 16, गुफा संख्या 16 में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एकाश्म पत्थर में बना है, मतलब एक ही चट्टान को काटकर पूरे मंदिर को बनाया गया है और वर्ल्ड में ये सबसे बड़ा एकाश्म पत्थर का मंदिर है। और इसको किसने बनाया है, किसने बनवाया है? कृष्ण राज प्रथम ने, कृष्ण प्रथम ने। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा। और ये मंदिर जो है शिव से संबंधित है। कई क्वेश्चन मैंने आपको इस प्रश्न में बता दिए हैं, आप सभी को याद रखिए अच्छे से। क्वेश्चन नंबर टू, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। कंदरिया महादेव का मंदिर जो है वो खजुराहो में है। कंदरिया महादेव का मंदिर जो है वो खजुराहो में है। और कंदरिया महादेव का जो मंदिर है ये नागर शैली में बना है। नागर शैली, जो खजुराहो के जो भी मंदिर हैं वो नागर शैली में बने हैं। और ये मंदिर जो है शिव से संबंधित है। कंदरिया महादेव मंदिर जो है वो शिव से संबंधित है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप इन सभी चीज़ों को याद रखिए। और ये चंदेल राजाओं द्वारा बनवाया गया है, चंदेल राजाओं द्वारा, चंदेल राजा द्वारा ये बनवाया गया है मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर। क्वेश्चन नंबर थ्री, उदयगिरी की गुफाएं किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं? उदयगिरी की गुफाएं किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है बी, हिंदू धर्म से संबंधित है ये।
क्वेश्चन नंबर फोर, कीर्ति स्तंभ कहाँ है? काफी इंपॉर्टेंट है। तो कीर्ति स्तंभ जो है वो है चित्तौड़गढ़ में। क्वेश्चन नंबर फाइव, पल्लव शासकों ने रथ वाले मंदिर किस स्थान पर बनवाए? तो रथ मंदिर जो है वो किसने बनवाया है? पल्लव शासक ने, यहाँ पे दिया हुआ है रथ वाले मंदिर पल्लव शासकों ने बनवाए, और वो कहाँ पर है? तो रथ मंदिर जो है वो महाबलीपुरम में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, अक्सर एग्जाम में देखने को मिलेगा आपको। क्वेश्चन नंबर सिक्स, असंबद्ध क्या है? इनमें से कौन सा सबसे अलग है? पहाड़ी, राजस्थानी, मुगल और देवगढ़। तो पहाड़ी, राजस्थानी, मुगल ये सब अलग-अलग शैलियां हैं। देवगढ़, देवगढ़ मंदिरों के लिए फेमस, यहाँ पर देवगढ़ का दशावतार मंदिर है, एक गुप्त काल का मंदिर है। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, ओडिशा में सूर्य मंदिर किस शहर में है? तो हम लोग अक्सर कोणार्क का सूर्य मंदिर पढ़ते हैं, तो कोणार्क, राइट आंसर बी हो जाएगा। और ओडिशा में जो सूर्य मंदिर है वो नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था। नरसिंह देव प्रथम, आप याद रखिए, नरसिंह देव प्रथम ने इसको बनवाया था। क्वेश्चन नंबर एट, एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? दोस्तों मैं आपको बता दूं, जिनको हिंदी में देखिए यहाँ पे गिनती दिया हुआ है, इसको सबसे पहले आपको क्या करना है, लिख लेना है। जैसे एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं, तो चौंतीस दिया है, थर्टी फोर यहाँ दिया है, पैंतालीस दिया है, फोर्टी फाइव, छत्तीस दिया है, थर्टी सिक्स, तैंतीस दिया है, थर्टी थ्री। तो अब आपको अंकों में पता चल गया कि एलोरा में कितनी गुफाएं हैं, तो चौंतीस। यहाँ पे राइट आंसर हमारा फर्स्ट हो जाएगा। एलोरा गुफा जो है तीनों धर्मों से संबंधित है, ब्राह्मण, बौद्ध, जैन। क्वेश्चन नंबर नाइन, एलोरा में कौन सा मंदिर एलोरा की जान है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए ये कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो एलोरा मंदिर हमने आपको बताया कि कैलाश मंदिर जो है वो एलोरा गुफा में, गुफा संख्या सोलह में है, गुफा संख्या सोलह में है ये, और ये शिव से संबंधित मंदिर है और ये राष्ट्रकूट काल में बनवाया गया है। और इसको बनाने वाले कौन, बनवाने वाले कौन है? कृष्ण प्रथम। ये कृष्ण प्रथम के द्वारा बनवाया गया।
कृष्ण प्रथम ये राष्ट्रकूट राजा थे। क्वेश्चन नंबर टेन, कंदरिया का महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? देखिए यहाँ पे भी पूछा गया कंदरिया महादेव मंदिर, हमने आपको बताया खजुराहो में है ये मंदिर, तो राइट आंसर सी हो जाएगा खजुराहो। और ये चंदेल राजाओं के समय बनवाया गया और शिव से संबंधित ये मंदिर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विक्ट्री टावर कहाँ स्थित है? विक्ट्री टावर जो है वो चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़गढ़ में स्थित है, काफी इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर किस सौ वर्षों में, वर्षों की अवधि में बनकर तैयार हुए? तो ये खजुराहो के जो मंदिर हैं वो यहाँ पे ऑप्शन आप देखेंगे तो एक जैसा दो दो ऑप्शन दिया हुआ है, तो हमारा जो राइट आंसर है वो है 950 से 1050 ईसा पूर्व में ये बनवाए गए। राइट आंसर ये है। यहाँ पे कुछ ऑप्शन यहाँ पे गलत दिया हुआ है, जो कि यहाँ पे हो सकता है कि ईस्वी यहाँ पर दिया हो और यहाँ पर भी ईस्वी दिया हो और ये ईसा पूर्व दिया हो, तो राइट आंसर हमारा बी है। ये 950 से लेकर 1050 ईसा पूर्व में ये बनवाया गया खजुराहो के मंदिर जो है ये बनवाए गए हैं, ये समय है उसका। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, खजुराहो में कितनी संख्या में मंदिर है? खजुराहो में कितनी संख्या में मंदिर है? खजुराहो में दोस्तों मैं आपको बता दूँ, खजुराहो में कुल पचासी मंदिर थे, 85 मंदिर थे, लेकिन अभी शेष जो है वो तेईस से बाईस तक बचे हुए हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो बाईस ऑप्शन में दिया हुआ है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। पहले जो है खजुराहो में पचासी मंदिर थे, तो right answer B. Question number fourteen, Elephanta गुफाएं किससे घिरी हैं? तो एलिफेंटा गुफाएं जो हैं ये हमने आपको बताया कि ये समुद्र से घिरी हुई है और एक द्वीप पे है एलिफेंटा गुफा, महाराष्ट्र के धारापुरी में है ये, अक्सर एग्जामों में पूछा जाता है। और यहाँ से बहुत ही फेमस एक स्कल्पचर जो है वहाँ से मिला है, त्रिमूर्ति जिसे बोला जाता है, त्रिमूर्ति, जिसे त्रिमूर्ति को हम महेश मूर्ति भी बोलते हैं, ये ध्यान रखिए। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, एलिफेंटा से इस स्कल्पचर को जरूर पूछा जाता है। तो राइट आंसर हमारा बी है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सौर मंदिर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये सौर मंदिर है। सौर मंदिर जो है वो महाबलीपुरम में है। अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता है। सौर मंदिर जो है महाबलीपुरम में है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? मीनाक्षी मंदिर जो है ये मदुरई है, मदुरई में स्थित है और ये द्रविड़ शैली का मंदिर है, द्रविड़ शैली। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मंदिर शैली की जो मंदिर की शैलियां हैं वो तीन हैं। जो हमारे उत्तर में, उत्तर भारत में आते हैं, उत्तर, फिर उसके बाद मध्य भारत, फिर दक्षिण। उत्तर में जो है वो नागर शैली विकसित हुई, नागर शैली, जैसे खजुराहो के मंदिर हो गए। उसके बाद है मध्य में और दक्षिण में क्या है, द्रविड़ शैली, द्रविड़ शैली, द्रविड़ शैली। और मध्य में क्या हुआ, नागर और द्रविड़ का मिला हुआ रूप है जो कि हम बेसर शैली बोलते हैं। ये आप याद रखिए, तीन मंदिर के निर्माण की ये तीन शैलियां हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, देवगढ़ का विष्णु मंदिर कब बनना शुरू हुआ? तो देवगढ़ का जो विष्णु मंदिर है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर भी इसे बोला जाता है, तो ये पांचवी शताब्दी में बनना शुरू हुआ था, पांचवी शताब्दी का माना जाता है। और ये गुप्त काल का, गुप्त काल का, गुप्ता पीरियड का ये माना जाता है। और ये देवगढ़ का जो मंदिर है वो ललितपुर झांसी में है, ललितपुर झांसी, और ये कहाँ है, यूपी में आता है। तो याद रखिए आप, ऑप्शन में ये दिया रहेगा आपको। क्वेश्चन नंबर एटीन, एलोरा की गुफाएं अजंता की गुफाओं से कितने किलोमीटर दूर हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, बयासी किलोमीटर दूर है। एलोरा की गुफाएं जो हैं अजंता से बयासी किलोमीटर दूर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कंदरिया महादेव का मंदिर स्थित है। तो कंदरिया महादेव मंदिर हमने आपको बताया कि ये खजुराहो में है। अब आपको एक चीज और मैं बताऊं, कंदरिया महादेव का जो मंदिर है खजुराहो में है, और खजुराहो में एक स्थान है छतरपुर, ये छतरपुर जिले में पड़ता है। छतरपुर जो है ये एमपी में आता है, मध्य प्रदेश में। और ये खजुराहो, कंदरिया महादेव का मंदिर खजुराहो में है, जो कि मध्य प्रदेश के अंतर्गत आता है, मध्य प्रदेश में छतरपुर में। तो याद रखिए इसको, अक्सर एग्जाम में पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रसिद्ध देवगढ़ का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर के समीप है? देखिए दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया, यहाँ पर दिया हुआ है ललितपुर, तो राइट आंसर हमारा ललितपुर हो जाएगा। ये यूपी में है, झांसी यूपी।
Question number twenty one, Pallava कला के अंतर्गत किन कला केंद्रों का विकास हुआ? तो पल्लव कला केंद्र में महाबलीपुरम में जो रथ मंदिर बने, ये पल्लव कला के उच्चतम उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है C. Question number twenty two, Verul नाम से भी जानी जाने वाली गुफा कौन है? तो यहाँ पे एलोरा को हम वेरूल नाम से भी जानते हैं, एलोरा गुफा को हम वेरूल नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, लिंगराज मंदिर स्थित है। लिंगराज मंदिर कहाँ है? उड़ीसा भुवनेश्वर में। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 24, चंदेल शासकों द्वारा निर्मित चतुर्भुज मंदिर कहाँ स्थित है? तो चंदेल शासकों द्वारा जो चतुर्भुज मंदिर है ये है खजुराहो में और ये मध्य प्रदेश में आता है। क्वेश्चन नंबर 25, बादामी की गुफाएँ किस शैली का प्रतिनिधित्व करती हैं? तो बादामी की गुफाएँ जो हैं वो चालुक्य काल की हैं, चालुक्य राजाओं के द्वारा बनवाई गई हैं, जिसमें यहाँ पे कुल चार गुफाएँ हैं, जिसमें से तीन ब्राह्मण धर्म, हिंदू धर्म और एक जैन धर्म से है। काफी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ बादामी गुफा से शिव विवाह से संबंधित हमें चित्र मिले हुए हैं। अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26, अपने कमल जैसे आकार के लिए प्रसिद्ध बहाई मंदिर भारत के किस नगर में है? बहाई मंदिर कहाँ पे है? ये दिल्ली में है। बहाई मंदिर जो है दिल्ली में, ये अपने कमल जैसे आकार के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 27, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? देखिए यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट, कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है हमने आपको बताया नरसिंह देव के द्वारा बनाया, बनवाया गया था, नरसिंह देव प्रथम के द्वारा, राजा नरसिंह देव प्रथम। कोणार्क का सूर्य मंदिर ये उड़ीसा में है और ये सूर्य से संबंधित है। यहाँ पे दिया भी हुआ है सूर्य से, कभी-कभी पूछा जाता है किस देवता को समर्पित है, तो सूर्य को समर्पित है ये। क्वेश्चन नंबर 28, किस राजवंश के उत्थान काल में अजंता की गुफा में फ्रेस्को चित्र को चित्रित किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। देखिए यहाँ पे जो चित्रों का अधिकतर निर्माण हुआ था वो गुप्ता पीरियड में हुआ था और जो वास्तुकला का जो कार्य हुआ था वो वाकाटक काल में।
वाकाटक काल में हुआ था वास्तुकला का, और चित्रकारी अधिकतर गुप्ता पीरियड में हुआ है। तो यहाँ पे अजंता गुफा में फ्रेस्को चित्र के बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे गुप्ता सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, एलिफेंटा गुफा कहाँ स्थित है? हमने आपको बताया महाराष्ट्र के धारापुरी में, महाराष्ट्र के धारापुरी में ये स्थित है। Question number, question number 30, Elephanta किस लिए प्रसिद्ध है? हमने आपको पहले ही बताया एलिफेंटा त्रिमूर्ति के लिए फेमस है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। त्रिमूर्ति को हम महेश मूर्ति के नाम से भी जानते हैं। महेश मूर्ति या त्रिमूर्ति पूछे तो आप समझिए कि एलिफेंटा से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 31, मगध राज्य की नींव किसने डाली? तो मगध राज्य की जो नींव थी वो बिंबिसार या बिंदुसार ने डाली थी, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, शिव विवाह से संबंधित दृश्य का गुफा चित्र किस गुफा में प्राप्त हुआ है? तो हमने आपको पहले ही बता दिया है शिव विवाह से संबंधित ये बादामी गुफा से संबंधित है। अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता है हमें, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33, खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो खजुराहो के जो प्रसिद्ध मंदिर हमने आपको बताया मध्य प्रदेश से रिलेटेड हैं, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, और ये चंदेल राजाओं द्वारा बनवाया गया था। क्वेश्चन नंबर 34, एलोरा में गुफाएँ और शैलकृत मंदिर हैं। तो एलोरा में हमने आपको बताया तीनों धर्मों से संबंधित हमें हिंदू, ब्राह्मण, बौद्ध और जैन तीनों धर्मों से संबंधित हमें ये यहाँ पे कला संगम दिखाई देता है। तीनों धर्मों से संबंधित हमें यहाँ कार्य देखने को मिलता है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35, भारतीय कला का स्वर्णकाल किसे कहा जाता है, किसे माना जाता है? तो भारतीय कला का स्वर्णकाल ये गुप्त काल को माना जाता है। Indian classical art, Indian classical art किसे कहा जाता है? भारतीय कला का स्वर्णकाल गुप्त काल। क्वेश्चन नंबर 36, एलोरा प्रसिद्ध है। एलोरा प्रसिद्ध है किसके लिए? एलोरा जो है मूर्ति के लिए बहुत ही फेमस है। एलोरा मूर्ति के लिए बहुत ही फेमस है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37, बादामी की गुफाएँ किस राज्य में स्थित हैं? तो बादामी की गुफाएँ जो हैं कर्नाटक में हैं। बादामी गुफाएँ आई होल, ऐहोल कर्नाटक। तो ये राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, लोक कला पर कौन सी शैली आधारित है? तो लोक कला पर बसोहली शैली आधारित, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, विख्यात महेश मूर्ति रॉक कट मूर्ति कहाँ है? देखिए महेश मूर्ति, इसका मतलब त्रिमूर्ति पूछा जा रहा है आपसे, त्रिमूर्ति। तो ये कहाँ है? त्रिमूर्ति हमने आपको बता दिया, एलिफेंटा गुफा में है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कन्हेरी गुफाएं कहाँ हैं? तो कन्हेरी गुफाएं जो हैं मुंबई महाराष्ट्र में है। कन्हेरी गुफाएं मुंबई महाराष्ट्र में है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, चट्टान काटकर बनाया गया द्रौपदी रथ कहाँ है? द्रौपदी रथ कहाँ है? तो ये राइट आंसर महाबलीपुरम में। Question number forty two, black pagoda कहा जाता है? तो ब्लैक पगोड़ा जो है, पगोड़ा जो है कोणार्क मंदिर, कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उसे हम ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जानते हैं। याद कर लीजिए इसको, अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता है। और कोणार्क के सूर्य मंदिर को नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था। अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। तो दोस्तों इस तरह से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में बताए हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, और आपको किससे रिलेटेड और वीडियो बनाने हैं। दोस्तों हम एक एक करके सभी टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं और हम कोशिश ये करेंगे कि सारा टॉपिक हम कवर करें। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। धन्यवाद दोस्तों।